हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Central University Of Gujarat के एडमिशन फॉर्म के बारे में बात करने वाले हैं। PG के फॉर्म को लेकर अगर हम बात करें, अगर आपने अभी तक फॉर्म नहीं फिल करा, अभी भी आपके पास कुछ घंटों का टाइम है इस यूनिवर्सिटीज़ के फॉर्म फिल करने का। बहुत बच्चों को अभी नहीं पता। सबसे पहले आपको नोटिस कहाँ देखने को मिलेगा, सबसे पहले आपको साइट पर विजिट करना है C U G dot A C dot in. जैसे ही आप साइट पर विजिट करेंगे इस तरीके से पेज आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको एडमिशन 22-23 वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे एक नए पेज पर आप पहुँच जाएंगे। यहाँ पर आपको नोटिस दिख जाएगा PG की काउंसलिंग का। लास्ट डेट आज ही है, तो अगर आपने अभी तक फॉर्म नहीं फिल करा तो फिल कर लीजिए। रजिस्ट्रेशन आपको करना है, यह देख सकते हैं आप, लास्ट डेट आज ही है, ठीक है। हंड्रेड रुपीज़ रजिस्ट्रेशन फ़ीस है जो कि नॉन रिफंडेबल है, ये भी आपको पे करनी पड़ेगी। अगर आप रजिस्ट्रेशन फ़ीस नहीं पे करते तो आप मेरिट के लिए कंसीडर नहीं किए जाएंगे, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद मेरिट लिस्ट अनाउंस होगी, बाकी जैसे ही मेरिट लिस्ट आएगी वो भी आपको वीडियो बना के अपडेट कर दिया जाएगा। Thank you.